ओमिक्रॉन के बढ़ते हुए मामलों ने राजस्थान के अंदर एक असमंजस की स्थिति बना दी है कि तीन तारीख से यानी कि सोमवार से स्कूल खुलेंगे या नहीं खुलेंगे। इसके बारे में तरह तरह के वीडियोज आपके सामने आ रहे हैं। यूट्यूब के ऊपर भी बहुत सी चीज़ें आपके सामने प्रस्तुत हो रही होंगी कि तीन तारीख से स्कूल बंद, इकतीस तारीख से स्कूल बंद, एक तारीख से स्कूल बंद। देखिए इसी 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 क्रम के अंदर एक न्यूज है दैनिक भास्कर में जो आई है, शीतकालीन अवकाश समाप्त हो गए हैं, खुलेंगे स्कूल कॉलेज, खुलेंगे स्कूल कॉलेज। इस न्यूज़ को देखते हुए तो लग रहा है कि सोमवार से कोई स्कूल बंद नहीं होने वाला है, स्कूल कॉलेज खुलेंगे। क्योंकि यहाँ पे देखिए स्कूलों में पंद्रह से अठारह साल तक के जो करीब दो लाख बच्चे हैं, विद्यार्थी हैं, उनको लगेगी वैक्सीन। स्कूल और कॉलेजों में शनिवार से स्कूल खुलेंगे। शीतकालीन अवकाश के बाद शनिवार से शैक्षणिक संस्थानों में पढ़ाई शुरू होगी। वहीं प्राइवेट स्कूलों में शनिवार का अवकाश किए जाने से सोमवार को प्राइवेट स्कूल यथासमय खुलेंगे। वहीं दूसरी ओर कोविड नाइन्टीन के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन को देखते हुए, देखिए ध्यान से पढ़िए आप इसको, दूसरी ओर कोविड नाइन्टीन के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन को देखते हुए शहर में चिकित्सा एवं स्वास्थ्य विभाग की ओर से गवर्नमेंट एवं प्राइवेट स्कूलों में पंद्रह से अठारह साल के छात्र छात्राओं की वैक्सीनेशन की जाएगी। तो जब वैक्सीनेशन की जाएगी तो स्कूल बंद होने का सवाल तो उठता ही नहीं है। चिकित्सा और स्वास्थ्य विभाग की ओर से इस संबंध में शिक्षा विभाग को निर्देश जारी कर दिए गए हैं। प्राइवेट और गवर्नमेंट स्कूलों में चिकित्सा एवं स्वास्थ्य विभाग की ओर से वैक्सीनेशन कैंप लगाकर वैक्सीनेशन करवाया जाएगा। एडीईओ माध्यमिक मुख्यालय महिपाल सिंह ने बताया कि वैक्सीनेशन की तैयारियों को लेकर सीबीईओ को व्यवस्थाएं करने के निर्देश दे दिए गए हैं। वैक्सीनेशन टीम स्कूल जाएगी। स्टूडेंट्स के आधार कार्ड और मोबाइल नंबर तैयार रखें। Government college principal doctor Jayant Vijayvargiya ने बताया कि कॉलेजों में बगैर मास्क के एंट्री नहीं होगी। कॉलेज में जो स्टूडेंट्स पंद्रह से अठारह साल के हैं उन्हें वैक्सीनेशन के लिए प्रेरित किया जाएगा। साथ ही अधिक संख्या में स्टूडेंट्स होने पर कैंप लगाने का प्रयास भी किया जाएगा। प्राइवेट स्कूलों में वैक्सीनेशन पर होगा पूरा फोकस। सीबीएसई महोदया कॉम्प्लेक्स अध्यक्ष इंजीनियर प्रदीप सिंह गौड़ ने बताया कि स्कूलों में तीन जनवरी से पंद्रह से अठारह साल के स्टूडेंट्स के वैक्सीनेशन पर पूरा फोकस रहेगा। कोविड नाइन्टीन प्रोटोकॉल की पूरी तरह से पालना की जाएगी। स्कूल में कोविड नाइन्टीन प्रोटोकॉल को लेकर निर्देश जारी कर दिए गए हैं। वैक्सीनेशन के स्कूलों में लगेंगे कैंप। चिकित्सा एवं स्वास्थ्य विभाग की ओर से स्कूलों में वैक्सीनेशन के लिए कैंप लगाए जाएंगे। प्राइवेट स्कूल तीन जनवरी से खुलेंगे। वहीं अभिभावकों ने छोटे बच्चों की छुट्टी करने की मांग उठाई है। कोविड नाइन्टीन के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन को लेकर अभिभावक चिंतित हैं। इस मामले को लेकर शिक्षा मंत्री से बात करेंगे। सरकार की ओर से छोटे बच्चों के लिए अभी स्कूल बंद कर देना चाहिए। तीसरी लहर आने की संभावना को देखते हुए ऑनलाइन पढ़ाई को शुरू कर देना चाहिए। तो देख लिया आपने कि जो स्कूलें बंद होगी वो छोटे बच्चों के लिए बंद हो सकती हैं, लेकिन जो नाइन्थ से ट्वेल्थ तक है और कॉलेज की जो बच्चे हैं उनके लिए स्कूलें बंद नहीं होने वाली हैं। तो आप बेवजह किसी के अफवाहों में न आएँ और जब स्कूल बंद होगा देखा जाएगा। आप सोमवार से स्कूल जाने का मानस बनाइए और स्कूल में देखते हैं स्कूल में किस प्रकार का माहौल होता है। और वैक्सीनेशन अगर होता है तो आप हंड्रेड परसेंट वैक्सीनेशन करवाइए, क्योंकि कोरोना से निजात पाना है तो वैक्सीनेशन करवाना ही है। कोरोना को जीतना है तो वैक्सीनेशन करवाना ही है। ठीक है, ओके, थैंक यू. अगर खबर आपको पसंद आई हो तो ऐसी खबरों के लिए आप Jay Sir चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। Thank you.